इस खास पेशकश में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत आप सब के साथ मैं हूँ प्रियंकार है अपने जुनून को उद्देशिम में बदलना आसा नहीं होता यहां कदम कदम पर रोडे रहते हैं जिनें पार करते हुए लक्ष तक पहुचा जाता है बात इसलिए क्योंकि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी 22 जन्वरी को जिस राम मंदिर का घाटन करने जा रहे हैं उसके पीछे आस्था भक्ति की पांच दशक लंबी यात्रा रही है पांच दशक की कड़ी साधना अराधना रही है व्यक्ति विशेश में आज देखिए पियम मोदी की राम साध पियम मोदी की राम साधना पीडियों को प्रेरित करने वाली है पांच दशक में नरेंद्र मोदी सवयम सेवक से कार सेवक बने मुख्य मंत्री और फिर प्रधान मंत्री बने लेकिन अयोध्या में भध्य और दिव्य राम मंदीर का लक्ष्य शन भर के लिए भी आखों से ओजल नहीं हुआ इसी का परिणाम है कि 22 जनवरी को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की दशकों की साधना साकार होने जा रही है ज्यावर राम चंदर की घए जावर राम चंदर की आरत मापकी मंदित भलाने से कोई सरकार या नियायाले हमको रौप नहीं सकती, नहीं सकती, नहीं सकती 20 साल पहले 1 अगस्त 2003 को जब राम मंदिर आंदोलन के सूतरधार महंत रामचंद्र परमहंसदास उनके साके धम पधारने के बाद पुर्व प्रधानमंत्री स्वर्गिय अटल विहारी बाजबेई ने एक भविश्यवानी की थी किसी के ये कहने पर कि महंत जी भी नहीं रहे, अब लगता है राम मंदिर कभी नहीं बन पाएगा तव अटल जी ने कहा कि ऐसा नहीं है, राम मंदिर जरूर बनेगा राम मंदिर बनवाने वाला बीजेपी का ही कोई महापुरुश होगा कारी बाजपी का ये पहला भासन था, सर्जो के पावंद तपर्ठ परभनष की जलती हुई चिता के बीच उनोंने कहा था मैं रहूं या न रहूं लेकिन हमारी ही पार्टी का एक महापुरुस आएगा जो राम जर्वि मंदिर का निर्मान करेगा पुर्व पियम अटल जी की भविश्यवानी सच सावित हुई है प्रभुश्री राम का धाम बन कर तयार है 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा का वक्त भीता है और राम काज को बोर्ण करने का दौरत यश और पौने जिनके हिस्तिया आया है वो है राम भक्त नरेंद्र मुद्र इश्मानिया नरेंद्र भी की थी तो पूरा संग परिवार के सब कारेकरता मिलके या अंदोलन में शवभाग करते थे तो उनका प्रमुख हिय था कि गुजरात के प्रतिग गाओं में और समाज के विवित वर्ग को साथ लाने के लिए अलग-अलग संप्रदाय के सादू स सब्सक्राइब के प्रमुख लोगों को मिलना सभी समाज के वडी लोगों को मिलना ऐसा एक अभ्यान चला था रामकाज पूरा हो रहा है संत महंत रामभक्तों से लेकर आम इंसान तक हर कोई प्रभु की भक्ति और रामधुन की गूंज में डूबा है अयोध्या नगरी कुछ इसकदर भव्य और दिव्य स्वरूप हासिल कर चुकी है कि एसास होता है कि शायत रिता युग में भी अवदपुरी का गौरव कुछ ऐसा ही होगा लिकने सब के बीच सवाल भी उठ रहे हैं कुछ नेता रामकाज पर विवाद पैदा कर रहे हैं कोई वोट वेंक का जिक्र करता है कोई ध्रूवी करण के आरोप लगाता है अब सवाल ये है कि क्या ये ध्रुवी करण है, क्या ये वोट वेंक की राजनीती है या फिर ये एक शक्ती साधना है 30 साल पहले लिए संकल्प की शक्ती उस संकल्प की शक्ती साधना जो 30 साल पहले नरंद्र मोदी ने लिया था दश्को का संगहर्ष मोदी की राम प्रतिग्या पूरी उस प्रतिग्या की जो दश्को के संगहर्ष के बाद पूर्ण होने जा रही है 14 जन्वरी 1992 को राम लला को साक्षी मान कर राम जन्मूप परिशर में नरेंद्र मोदी ने जो संकर्प लिया था जो प्रतिग्या की थी वो अब पूरी हो रही है खुद अपने ही आतों से पीम मोदी जाम लला के उनके नए धाम में सतकार करेंगे प्राहर प्रतिष्ठा कारेक्रम में पीम मोदी मुखी जमान के तोर पर शामिल होगे लेकिन इस संकल्प को पूरा करने में का संगर बेहत कठिन और लंबा रहा इसके हर दोर से आज आपको वाकिप कराएंगे शियावार राम чंद्र की आज़ आज मापा की भर्यक्षिण आजय पाकी कर दो झाल! तो 22 जन्वरी को अयोध्या में प्रभू श्री राम लोट रहे हैं राम लला अपने नए धाम में विराजमान होंगे दिव्य भव्य और लव्य राम मंदिर में होने वाली प्रान प्रतिष्ठा के कारक्रम में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी मुख्य यजमान बनकर पूजा में शामिल होंगे पियम मोदी ने 30 साल पहले राम लेला को साक्षी मानकर जो प्रण लिया था जो प्रतिग्या की थी वो पूरी होने जा रही है हराथ मापकी थी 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 थी, हराथ मापकी ब्रभुराम के लिए नरंद्र मोदी की पतिग्या जब गाउ गाउ जाकर टीम मोदी ने जगाई ही राम की अलग जब अपने लेखों से पिये मोदी ने जाम भक्तों को जगाई ही राम काज का संकल्प तीस बरस की राम साधना पूरी कि वाटन जीहरी बाजपी का ये पहला भासन था सर्जो के पावंतर पर करमंस की जल्पी ही किता सबीच उनोंने कहां था मैं रहू या न रहू लेकिन हमारी ही पार्टी का एक महापुरुष आएगा जो राम जबह मंदिर का निर्मान करेगा मोदी की राम भक्ती से जुड़ी हर घटना, हर तस्वीर और हर तक्थ्य मौजूद है बस देखने वालों को नजर चाहिए मोदी तब से राम के अनन्य भक्त है जब जन्म भूमी आंदोलन, साधू और संतों का संगर्ष था जब मोदी ना पीम थे ना सीम, ना ही बीजेपी के बड़े लीडर नजवान मोदी ने राम मंदिर के लिए जीवन समर्पित किया था नरंद्र मोदी का अयुथा से, राम लला से, राम जन्म भूमी से नाता, छे दशक पुराना 1970 से लेकर 2024 तक राम भक्त मोदी की अनसुनी कथाए जानने के लिए हम उस दौर में चलते हैं जब नरंद्र मोदी राष्ट्रिय स्वयंग सेवक संग की शाखा के स्वयंग सेवक थे राम भक्त मोदी का पहला उल्लेख निय प्रयास 1970 में देखा गया तब स्वयंग सेवक नरंद्र मोदी ने राम जन्मभूमी आंदोलन के लिए गुजरात के गाउंगाउं की यात्रा की थी तब मोदी ने अपनी टीम के साथ मिलकर 9000 से ज़्यादा गाउंगी खागच अंडाली उन्होंने पूरे प्रदेश में घुंगुम कर 55 लाख लोगों को राम के काम से जोडने का बीडा उठाया था संग की जिम्मेदारी मान्या नेरेंद्र भी की थी तो पूरा संग परिवार के सब कारेकरता मिलके या आंदोलन में शहभाग करते थे तो उनका प्रमुख यह था कि गुजरात के प्रति गाओं में और समाज के विविद वर्ग को साथ लाने के लिए अलग-अलग संप्रदाय के साधू संतों को मिलना, सभी संप्रदाय के प्रमुख लोगों को मिलना, सभी समाज के वडीलों को मिलना, ऐसा एक अभियान चला था मोदी के राम काज की प्रशनशा संध की है, जिसके बाद उन्होंने मंदिर आंदूलन के जन जागरण अभियान की लगाम ठाम ली मोदी ने पत्र पत्रिकाओं में लेख लिखने शुरू किये, मोदी ने 1989 साधना मेकजीन में राम मंदर निर्माण जरूरी क्यों है, इस पर लेख लिखा, जिसमें उन्होंने लिखा आज राम शिला राश्रिय चीतना का प्रतीक बन गई है और इसका विरोध करने वालों को बैचे नहीं हो सकती है राम शिला का महत्व राम मंदर निर्माण से परे है, ये लाखों लोगों के दिलों में विश्वास बन गई है भविश्य के भारत, अखंड भारत के निर्माण के लिए उन प्रतीकों के पुनर निर्माण की जरूरत है जो दिलों को जोडते हैं ना कि जो दिलों को तोडते है गोस्वामी तुलसिदास जी की कही बात राम काज करिवी कुवातुर आज हिर्दयंगम करना अवश्यक है राम मंदिर जो गाउ के है वहां की भावना को देश के राम मंदिर तक जोड़ने का काम अभी किसे ने किया तो नरंद्र भाई ने किया राम मंदर निर्मान नरंद्र मोदी के लिए कभी राज का काज नहीं दा उन्होंने अपनी कथनी और करनी से ये चरतार्थ किया कि राम मंदर निर्मान राम का काम था साल 1989 में राम शिला पूजन के वक्त की ये तस्वीर देखिए जिसमें नरंद्र मोदी गुजराद की गली-गली घुमकर गाउवालों से प्रभुश्री राम के मंदर निर्मान के लिए इट के टुकड़े ही कठा कर रहे थे नरंद्र मोदी ने सभी माध्यमों से देश के माहौल को राम के प्रती अगाध श्रद्धा से भरने का मिशन चला रखा था अपने लेखों से भाशन से यात्राओं से वो नया जोश नया एहसास के साथ हिवा पीड़ी में आस्था की उमंग जगा रहे थे इसी कड़ी में मोदी का एक भाशन बेहत पॉपलर हुआ दम मोदी के भाशन की हज़ारों कैसेट बना कर बाटी गई थी ताकि लोगों तक इस जन्देश को पहुचाया जा सके जन्म भूमी मंदीर परज राम जन्म भूमी मंदीर बनाज राम मंदीर बने से नहीं रोख सकती रामजानमी को लेकर उनके भाषन होते थे उस समय, तो उतने research-based भाषन होते थे, कि कहां से वो सब तथे लेकर आते थे, कहां से वो सारा material लाते होंगे, पर इतना authentic material, वो सारा material जब उनके भाषन में होता था और किस प्रकार से तुरुष्टी करन की रादनीती से देश का नुक्सान हो रहा है और किस प्रकार से संस्कूतिक राष्टवाद का उत्थान इस देश के लिए जुरू भी है तो रामजुनी आंदोरन संस्कूतिक राष्टवाद का उत्थान के रूप में उन्होंने कारेकर 25 सितंबर 1990 का दिन सोमनास से अयुध्या तक रत यात्रा की शुरुवात हुई लाल कृष्ण आडवानी के रत के साथ की बने नरंद्रमोदी रत यात्रा गुजरात के 600 गाउं से होकर गुजरी रामकाज की प्रतिक्यां के साथ निकले उस रत पर आडवानी के साथ नरंद्रम कोई भी इसा ना होना चाहिए कि जहां से लोग आतर के उनके दर्शन न कर सके उनको सांबा उनका आवाज न सुन सके या तो जो वातावन बनाना है वो न बन पाए ऐसा नहों ये वो वक्त था जब नवरात्र चल रहे थे नरंद्रमोदी ब्रत में बिना कुछ खाय सिर्फ जल्पी कर रत यात्रा को काम्याब बनाने में जुटे थे नरंद्रमोदी पर राम काज की धुन सवार थी एक वारुन की प्रतिवधता देखकर लाल कृष्ण आडवानी की पत्नी कमला आडवानी ने भावुक होकर उने कुछ देर आराम करने को कहा था तो उनका जवाब कुछ हैसा था यही कहर प्रतिवाधता ही संची मेरी पुकार है। यह मेरा वास्तविक जीवन है और मैं इसका आनन्द लेता हूँ। राम काज में नरंद्र मोदी को कितना आनंद आता था उसकी एक जलक इन तस्वीरों में साफ दिखती है ये 1991 में दिल्ली के बोर्ट कलब में विश्व हिंदू बडशक का आयोजन था नरंद्र मोदी यहां एक वोलेंटियर बन राम के काम में आये थे जब मोदी साधु संतों से आश्चिरवाद ले रहे थे तब उन्होंने साध्वे रितंभरा से बाते की थी दीदी मा रितंभरा आज भी उन्ही यादों को संजो कर अपने सास रखती है आदे में नरंद्र भाई मोदी उस समय बहुत ही सक्रियता से सारे कारिकरमों की योजना बनाना सभाओं की बेवस्थाओं में लगना तो उसमें वो इस तरह सक्रिय थे तो आप देख रहे हो कि बोट कलब की रैली की वो ऐसा धिराट रूप उस समय तो कोई शोचल मीडिया नहीं था कुछ भी नहीं था तो यह हमारे कारिकरताओं का बल था विष्विंद्यू परिष्वत का मित्री तो और फिर नरंद्र भाई मोढी जी जैसे ऐसे व्यकतित्व काamıत्री तो जो आप पीछे रहकर पूरी बिवस्थां को जुटा रहे थे राम लला को पूजने वाले नरंद्र मोदी, राम को आदर्श मानने वाले मोदी, क्या कभी राम लला के दर्शन के लिए नहीं गए? इसके पीछे एक बेहत दिल्चस्प किस्दा है, संकल्प की शक्ति का सूत्रधार रही एक कहानी है, वो आपको आगे दिखाएंगे टेंट में विराजमान राम लला के दर्शन के वक्त नरेंद्र मोदी ने एक प्रतिग्या लिथी, कि वो जन्म भूमी पर तब लोटेंगे, जब मंदिर निर्मान का रास्ता साफ हो जाएगा नरेंद्र मोदी तीन देशक के इंतिजार के बाद अयोध्या वापिस लोटे, उन्होंने ही राम लला के भव्य मंदिर की बुनियाद रखी यही राम भाक्त मोदी 22 जन्वरी को राम लला के प्रान प्रतिष्ठा के पूर्णे के भी भागी होंगे और पूरी दुनिया एक बार फिर प्रभू श्री राम को अवध पूरी लोटते हुए देखेगी और इतिहास के इन शुभ पलों को संजो लेगी प्रभू श्री राम के लिए एक राम भात की ये प्रतिग्या तीस वरस का लंबा संघर्ष और राम लला को पूजने वाले नरंद्र मोदी राम को आदर्ष मानने वाले मोदी क्या कभी राम लला के दर्शन के लिए नहीं गए तो इस कहानी को भी जानिए ये राम लला के दर्शन करते हुए नरंद्र मोदी की तस्वीर है टेंट में विराजवान रामलला के दर्शन के वक्त नरंद्र मोधी ने एक प्रतिज्या कर ली थी कि वो जन्म भूमी पर तब लोटेंगे जब मंदर निर्मान का रास्ता साफ हो जाएगा दशकों की अधालती सुनवाई के बाद राम की कृपा से ये रास्ता तब साफ हुआ जब नरंद्र मोधी के हाथ देश की बागदो राई नरंद्र मोधी तीन दशक के इंतजार के बाद अयोध्या वापस लोटे उन्होंने ही राम लला के भध्य मंदर की बुनियाद रखी यही राम भक्त मोधी 22 जनवरी को राम लला की प्राण प्रतिष्ठा के पुन्य के भागी होंगे और पूरी दुनिया एक वार फिर प्रभुश्री राम को अवध पूरी लोटते हुए देखेगी और इतिहास इन शुभ पलों को संजो लेगा क्योंकि पाँच सद्यों के इंतजार के बाद ये घड़ी आई है लिकिन क्या सचमुच नरंद्र मोधी ने राम लला के लिए कोई प्रतिग्या ली थी और ली थी तो वो क्या थी आज आप को एक ऐसे शक्स की जुवानी ये कहानी सुनाते हैं जो ना सिर्फ राम मंदिर आंदोलन के करीब करीब हर पल का साक्षी रहा है बलकि उसने इन तस्वीरों को संजोया भी है दरसल पीयम मोधी की जिस तस्वीर को आपने देखा उसे खीचने वाला भी यही शक्स है बात कर रहे हैं फोटोग्राफर महंदर त्रिपाठी की उन्होंने पीयम मोधी के उस दिन राम लला के भावुक दर्शनों से जुड़ी ये कहानी न्यूज जटीन से साजा की है क्या देख रहे हैं तो मैं उनके तरफ भी देखने लगा कि सब लोग दर्शन करके तुरंट चले जाते हैं ये रुके हुए है तो मेरे मन में कुछ आया कि इन से कुछ सवाल करें कि क्या बाते आपकी राम लला से हो रही हैं कि आपने सवाल कर ही लिया मैंने कुछा कि राम लला जी से आप बहुत देर तक टक टकी लगाए देख रहे थे मबलब कुछ खास आपने कुछ बाते की है या कोई संकलप लिया है तो हम उसकुराए वह ने कहा ये आपको नहीं बताऊंगा फिर हमने कहा कि न बताईए फिर बाहर आये तो फिर हमने आउटस बीर उनकी खिची हाथ में प्रसाद लिये हुए है डिम्बे पे खड़े है पियम नरंद्र मोदी ने सिर्फ राम संकलप ही पूरा नहीं किया बलकि राम की नगरी की सूरत ही बदल डाली अब अयुध्या अपने दिव्य और भव्य स्वरूप के साथ तकनीक में उननत हर सुविधा के लिए जानी जाती है एरपोर्ट से लेकर अध्याधुनिक रेलवे स्टेशन और सर्यू के सुन्दर घाटों से लेकर अयुध्या की उननत तस्वेर दिखाई देती है पियम मोदी ने राम के आदरशों को आत्मसाथ किया है जिसकी मिसाल है दलितों के घर में उनकी मौझूद्गी वो अयुध्या में प्रवु राम के काम के लिए आये तो दलित के घर जाकर हाल लिया चाई पी और पूछ भी लिया कोई दिक्कत तो नहीं यहीं आपकी जैसे कलतना दिवैसा बना है आप किस्तों में बलाग अलग अलग लग किस्तों में बिले पचास को था तब तेटल का दो पचास आ यह तो जो शीता करना गया जी किसी को रिश्वत गतना नहीं किसी को मैंने नहीं दिया एक भी रुपया नहीं दिया चाह बहुत अच्छी बनाई है और मैं चाह वाला उच्छे मुझे पसा रहता है कि चाह कैसे बहुत है नरेंद्र मोधी ने जो राम संकल पलिया था तब वो ना तो प्रधानमंत्री थे और ना ही किसी ऐसे पद पर थे लेकिन उन्होंने अपनी प्रतिग्या को पूरी करने के लिए संघर्ष का एक लंबा रास्ता चुना एक तरफ समाज सिवा की जिम्मेदारियों को बखोवी निभाया तो दूसरी तरफ प्रभु के काम में जीवन समर्पित कर दिया उसी का फल है कि आज वो प्रभु के दर्शन करने वाले पहले शक्स बनने जा रहे हैं जब राम लला अपने नए धाम में विराजमान होंगे तो पियम मोदी ही भगवान की प्रतिमा का परदा हटाएंगे इस खास पेशकेश में फिल हाल इतना ही नमस्कार